तो कक्षा नौ की परीक्षाएं वार्षिक वाली प्रारंभ हो गई हैं, तो बिना किसी देर किए हुए हम लोग चलते हैं, प्रारंभ करते हैं इस पेपर को। ये पेपर हमें एक बच्चे ने भेजा है और कहा कि सर हल करा दीजिए, तो आइए हम इसको हल करते हैं। हो सकता है कल के आपके एग्जाम में सेम पेपर आ जाए या फिर इसमें ढेर सारे ऐसे प्रश्न आपको मिल जाएं जो आपके पेपर से मैच कर जाएं, या बहुत सारे ऐसे प्रश्न मिल जाएं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। तो आइए शुरू करते हैं। पहले 20 प्रश्न आपके ऑब्जेक्टिव होंगे जो कि आपके एक एक अंक के होंगे। आपको आराम से बीसों कर लेना है, क्योंकि ये नंबर जो होते हैं बड़े मजबूत होते हैं। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर यह है कि जो द्विवेदी युग की कालावधि है वो कितनी है, यानी द्विवेदी युग कब से कब तक चला। तो ऑप्शन है आपके अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ तक, तो ये भारतेंदु युग आपका हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ये भारतेंदु युग हो जाएगा, तो ये आपका आंसर सही नहीं है। फिर उन्नीस सौ से उन्नीस सौ पैंतालीस ये कोई युग नहीं हम नाम इसका दे सकते, सोलह से अठारह भी हम नाम नहीं दे सकते। उन्नीस सौ से लेकर के उन्नीस सौ बीस का युग जो रहा, ऑप्शन नंबर सी आपका यहां पर यानी कि गा वाला सही होगा, द्विवेदी युग की कालावधि। दूसरा प्रश्न है, फोर्ट विलियम कॉलेज कहां पर स्थित है? फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना सन अठारह सौ ईस्वी में हुई थी। कहां पर हुई थी? कलकत्ता में। तो का ऑप्शन यहां का सही है, फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में स्थित है। जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए। सत्यार्थ प्रकाश एक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? रामानंद है, दयानंद है, विरजानंद है, नागानंद है। तो सत्यार्थ प्रकाश स्वामी दयानंद सरस्वती की पुस्तक है। किसकी है? स्वामी दयानंद सरस्वती की है। गद्य में खड़ी बोली के जन्मदाता माने जाते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र। बहुत जल्दी आप लोग अच्छे अंक ला करके नाइन्थ में पास हो जाएं बहुत अच्छे अंकों से। इसके बाद high school back to back बहुत कायदे से चलाएंगे हम आपको, पूरा का पूरा समझ लीजिए सत्तर में सत्तर वाला टारगेट लेकर इस बार चलेंगे हाई स्कूल की हिंदी में। एक अप्रैल से आपका सेशन हो सकता है उससे पहले से ही शुरुआत हो जाए। तो खड़ी बोली के जन्मदाता में Bharatendu Harishchandra, option number D आपका सही होगा। पद्मावत के रचयिता कौन है? तो पद्मावत जानते हो, पद्मावत आ जाए, अखरावट आ जाए, चाहे कह दे आखिरी कलाम, पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, ये जो कृतियां हैं ये मलिक मोहम्मद जायसी की हैं, तो ऑप्शन नंबर खा यहां पर सही होगा। भक्तमाल के रचयिता कौन है? जी हां, भक्तमाल आप जानते हैं एक बेहतरीन कृति है भक्तमाल और अष्टयाम। अष्टयाम भी नाभादास की है, भक्तमाल भी नाभादास की है, तो ऑप्शन नंबर का यहां पर सही हो जाएगा। इनकी एक कृति और याद कर लो, अष्टयाम बहुत बार पूछी जाती है, ये नाभादास की कृति है।
स्मार्ट बोर्ड पे इसलिए नहीं आए क्योंकि स्मार्ट बोर्ड पे आपका जो ये पेपर है थोड़ा सा ब्लर दिख सकता है, इसलिए स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ाना उचित हमने नहीं समझा। आदिकाल का एक अन्य नाम क्या है? आदिकाल का अन्य नाम अगर आपको जानना है तो समझिए, बीज वपन काल आदिकाल का अन्य नाम है। कलाकाल हम श्रृंगार काल को कहते हैं, ठीक है। उत्तर मध्यकाल रीतिकाल का नाम हो जाता है रीतिकाल, और पूर्व मध्यकाल हो जाता है भक्ति काल। इसी भक्ति काल को हम क्या कहते हैं? इसी भक्ति काल का नाम होता है स्वर्णयुग। स्वर्णयुग हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग या स्वर्णकाल भी कहा जाता है इसी पूर्व मध्यकाल को, जिसे हम भक्ति काल के नाम से जानते हैं। भक्ति काल में सगुण निर्गुण दो शाखाएं चलती हैं, फिर निर्गुण में भी बहुत सारी शाखाएं निकल के आती हैं, सगुण में भी रामाश्रयी कृष्णाश्रयी निकल के। तो बीज वपन काल नाम किसने दिया था? तो ये महावीर प्रसाद द्विवेदी का, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को बीज वपन काल कहा। और आदिकाल को आदिकाल किसने कहा? तो आदिकाल को आदिकाल कहने वाले हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। आदिकाल को वीरगाथा काल किसने कहा? तो वीरगाथा काल कहने वाले कौन हैं? आपके आचार्य शुक्ल जी हैं, जिन्होंने वीरगाथा काल कहा। इतनी बात क्लियर हुई। चलो भाई, समन्वय की भावना किस काल की प्रवृत्ति है? भक्ति काल की और रीति काल की, आदि काल की या फिर आधुनिक? तो देखो, समन्वय की विराट चेष्टा रामचरितमानस में की गई, तो हम भक्ति काल की ही आ, समन्वय की विराट चेष्टा जो प्रवृत्ति है वो भक्ति काल की ही मान सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए। तो काली घटा का घमंड घटा न भूमंडल तारक वृंद खिले। यहां पर घटा शब्द दो बार आता है। अच्छा, काली घटा का घमंड घटा, काली घटा, एक घटा का मतलब हो जाता है मेघ और दूसरी घटा का मतलब हो जाता है कम हो जाना, ठीक है, कम हो जाना। तो जब दो शब्द, एक शब्द की आवृत्ति दो बार होती है परंतु अर्थ अलग अलग होते हैं, वहां पर यमक अलंकार होता है और कनक कनकते सौगुनी वाली बात वाला समझ लीजिए। तो चढ़ चेतक पर तलवार उठा रखता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। भाई साहब ये कौन सा है? यहां पर रस पूछा गया है। यहां पर जो रस है वो आपका वीर रस है। क्या रस है? वीर रस है। चौपाई छंद है, तो चौपाई भैया सममात्रिक छंद है क्योंकि प्रत्येक चरण में 16-16 मात्राएं होती हैं, ठीक है, 16-16 मात्राएं होती हैं, अंत में जो होता है दो गुरु होते हैं, ठीक है।
पत्थर का तत्सम क्या होगा? तो पत्थर का तत्सम हो जाएगा प्रस्तर। और होता है अल्पज्ञ का विलोम, अल्पज्ञ का हो जाएगा बहुज्ञ, ठीक है, अल्पज्ञ का बहुज्ञ, अल्प का बहु होता है इसलिए हम सर्वज्ञ नहीं लगाएंगे, अल्पज्ञ का बहुज्ञ होगा। फिर चतुर का पर्यायवाची यहां पर पूछा है, तो चतुर मीन्स होता है चालाक यानी कि पटु, तो ऑप्शन नंबर डी पर यहां पर हम जाएंगे, आपका पटु हो जाएगा चतुर का। जन्मांध में एक समास कौन सा है बताइए फटाफट। जन्मांध में होगा करण तत्पुरुष। करण तत्पुरुष मीन्स आपका तृतीया वाला तत्पुरुष, ठीक है, कर्ता ने कर्म को करण से, तो करण तत्पुरुष यानी जन्म से अंधा। जैसे इसी प्रकार होता है मदांध, मदांध मतलब होता है मद से अंधा, मद से अंधा या मद के द्वारा अंधा, तो जन्म के द्वारा अंधा यानी जन्मांध हो जाएगा करण तत्पुरुष, ठीक है। वक्ता को जहां कुछ देर रुकना पड़ता है वहां कौन सा चिन्ह लगता है? कुछ देर, यहां पर बोल रहा है कुछ देर रुकना है, कुछ देर रुकना है तो अल्प विराम होगा, ठीक है, एकदम ठहराव हो तो पूर्ण विराम हो, तो ये अल्प विराम होगा, कुछ देर रुकना होगा। फिर है महोदधि में कौन सी संधि है? तो महाधन उदधि, इसका विच्छेद क्या होगा? महाधन उदधि, ये क्या हो जाएगा? महोदधि, गुण संधि हो जाएगा, ठीक है, कौन सी है? गुण संधि हो जाएगी महोदधि में। हरि शब्द का द्वितीया विभक्ति द्विवचन में रूप होगा, तो ये कैसे चलता है? ये हरि ही हरि हरयः, हरि ही हरिम हरि हरीन, ऐसे। तो ये जो हरि है ये आपका द्वितीया शब्द का, द्वितीया विभक्ति का द्विवचन का रूप और प्रथमा विभक्ति का द्विवचन का रूप हरि ही बनता है। फिर है क्री धातु विधिलिंग लकार, मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप क्या होगा? ये आपका हो जाएगा कुर्यातम, ठीक है, ये कुर्यातम बनेगा। फिर है बीसवां और अंतिम प्रश्न ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, सही शब्द यहां पर क्या है? तो गावा घा वाला ऑप्शन उपर्युक्त सही होगा। इसकी जो संधि होती है उपरिधन उक्त होती है, ठीक है, ये यड़ संधि से उपर्युक्त शब्द बनता है, ठीक है, तो ये ये सही शब्द होगा डी ऑप्शन। फिर इक्कीसवां वर्णात्मक प्रश्न आएगा जो कॉपी पर लिखना होगा। मेरे कमरे से बाहर जाने पर गिल्लू भी खिड़की की खुली जाली की राह बाहर चला जाता और दिन भर गिलहरियों के झुंड का नेता बना हर डाल पर उछलता रहता और ठीक चार बजे वह खिड़की से भीतर आकर अपने झूले में झूलने लगता। जी हां, ये जो चैप्टर है आपका गिल्लू कहानी से है। गिल्लू कहानी आप जानते हैं, गिल्लू महादेवी वर्मा की कहानी है। किसकी है? महादेवी वर्मा द्वारा रचित कहानी है गिल्लू। तो पूछा क्या गया है, इसके तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। गिल्लू महादेवी वर्मा आप लिख दीजिएगा, इसका संदर्भ प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक की के गद्य खंड में संकलित गिल्लू नामक कहानी से उद्धृत है। इसकी, इसके लेखक या इसकी लेखिका, हाँ इसकी लेखिका महादेवी वर्मा जी हैं। तो गिल्लू दिन भर किसका नेता बना रहता था? तो यहां देखो क्या लिखा है, गिलहरियों के झुंड का नेता बना रहता था। रेखांकित अंश की व्याख्या तो आप लिखेंगे, गिल्लू छोटा सा बच्चा है जो महादेवी वर्मा जी ने जिसको पाल रखा है। वह दिन भर गिलहरियों के झुंड का अग्रणी बनकर, ठीक है, वो झुंड में अग्रणी रहता है और उस झुंड का नेतृत्व करता हुआ इस डाल से उस डाल, इस पेड़ से उस पेड़ पर जाता रहता है। और ठीक जब चार बज जाते हैं तो खिड़की से अंदर आकर अपने झूले पर झूलने लगता है और इत्मीनान से बैठ जाता है। सुनार बुलाया गया, वो सोने का पिंजरा तैयार करने में जुट गया। पिंजरा ऐसा अनोखा बना कि उसे देखने के लिए देश विदेश के लोग टूट पड़े। कोई कहता शिक्षा की तो इति हो गई है, कोई कहता शिक्षा न भी हो तो क्या, पिंजरा तो बना। इस तोते का भी क्या नसीब है, सुनार को थैलियां भर भर कर इनाम मिला। जी हाँ, तोता रविन्द्रनाथ टैगोर की कहानी है, तो संदर्भ आप लिख दीजिएगा। व्याख्या में सिंपल सा वर्ड है, अपने भावों में आप लिख सकते हैं। सुनार को क्या भर भर के इनाम मिला? थैलियां भर भर के इनाम मिला। ठीक है, तो कूके लगी कोयले कदम्बनों पे बैठी फेरी, और धोए धोए पात हिली हिली सरसै लगे, बोले लगे दादुर मयूर लगे नाचे फेरी, देखी के संजोगी जन ही हरसै लगे। कहां से लिया गया है? प्रेम माधुरी, भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखा गया है, ये रचित है भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा, प्रेम माधुरी से लिया गया है। तो कवि वर्णन करते हैं, कहते हैं, क्या कहते हैं वर्षा के बारे में कि कूके लगी कोयले, कदम्बन पे बैठ फेरी, फेरी मतलब पुनः कदम्ब के वृक्षों पर बैठ करके कोयलियां अर्थात कोयल पुकारने लगी हैं, कोकू करने लगी हैं, कूकने लगी हैं, और धोए धोए पात हिल हिल सरसै लगे। कहते हैं कि जो वर्षा के बाद पत्ते सभी धुले हुए प्रतीत हो रहे हैं और थोड़ी सी वायु लगने पर क्या होता है, वृक्षों पर सरसता यानी रसपूर्ण प्रतीत होते हैं। सरसै लगे यानी कि रस से युक्त प्रतीत होने लगे हैं। बोले लगे दादुर, दादुर मीन्स होता है मेढक, मयूर लागे नाचे फेर। कहते हैं वर्षा ऋतु आई तो पुनः मेढक बोलने लगे, मोर नाचने लगे, देख के संयोगी जन ही हर्षे लगे और संयोगी जन अपने हृदय में हर्षित होने लगे, ये सब देख करके। तो संदर्भ आप प्रेम माधुरी भारतेंदु हरिश्चंद्र, व्याख्या बता दी, कोयले कहां बैठकर कूक रही हैं, तो कदम्ब के वृक्षों पर।
इतिहास न तुमको माफ करेगा याद रहे, पीढ़ियां तुम्हारी करनी पर पछताएंगी, पूरब की लाली में कालिक पुत जाएगी, बरसों के बाद क्या ऐसी घड़ियां आएंगी, मैं कैसे इनकी मोहकता से मन मोड़ूं, मैं कैसे जीवन के सौ सौ धंधे छोड़ूं, दोनों का साथ लिए चलना क्या संभव है, तन का मन का पावन नाता कैसे तोड़ूं, हर क्यारी में पद चिन्ह तुम्हारे देखे हैं, हर डाली में मुस्कान तुम्हारी पाई है। नहीं सुनाएंगे, आगे बढ़िए। इतिहास न तुमको माफ करेगा याद रहे। प्रस्तुत पंक्तियां कहां से ली गई? शिवमंगल सिंह सुमन का लिखा हुआ युगवाणी नामक शीर्षक से उद्धृत हैं और इनका एक काव्य संग्रह है विंध्य हिमालय, वहां से ली गई हैं। इतिहास में किसको माफ न करने की बात कही गई है? समाज के कर्णधारों को माफ न करने की बात कही गई है। पीढ़ियां क्यों पश्चाताप करेंगी? पीढ़ियां नेतृत्वकर्ताओं के कृत्यों पर पश्चाताप करेंगी। कालिक शाब्दिक, कालिक का शाब्दिक अर्थ क्या है? कालिक का शाब्दिक अर्थ क्या है? कालिक का शाब्दिक अर्थ है काला रंग कह सकते हो एक प्रकार से। कालिक मतलब काला रंग ही होता है, या यूं कह सकते हैं कालिमा पुत जाएगी, या फिर यूं कह सकते हैं कि बेइज्जती हो जाएगी, अपमान कह सकते हैं। तो यहां पर संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद संस्कृत के गद्यांश का करना होगा और संस्कृत के पद्यांश का करना होगा। सुविदितम एव श्रीकृष्णः लोकोत्तरः महापुरुषः आसीत। सुविदित है यानी प्रसिद्ध ही है कि श्री कृष्ण लोकोत्तर अर्थात अलौकिक महापुरुष थे। अयम माने यह, महापुरुषः माने महापुरुष, सहस्त्रेभ्य माने हजारों, वर्षेभ्य माने वर्ष, प्राक माने पूर्व, उत्पन्ना माने उत्पन्न हुए, अद्याप माने आज भी, जना नाम माने लोगों के, हृदयेषु माने हृदयों में, विराजमान माने विराजमान है, अस्ति माने है। यानी ये महापुरुष।
हजारों वर्ष पूर्व उत्पन्न हुए और आज भी लोगों के हृदयों में विराजमान है। श्री कृष्णस्य मातुलः कंसः, श्री कृष्ण के मातुल मीन्स मामा, कंसः माने कंस, अत्याचारी शासकः आसीत्। श्री कृष्ण का मामा कंस अत्याचारी शासक था। सपूर्वम, सा माने उसने, पूर्वम माने पहले, स्व माने अपनी, भगिन्या माने बहन, देवक्या माने देवकी, श्री वसुदेवेन सह, श्री वासुदेव के साथ विवाहम अकरोत्, विवाह किया। पश्चात उस तत्पश्चात आकाशवाणिया, आकाशवाणी के द्वारा देवकी पुत्रेण, देवकी के पुत्र से स्वमृत्युम समाचारम विज्ञाय, अपनी मृत्यु का समाचार जानकर उभौ अपि कारागारे नक्षिपत, दोनों को ही कारागार में डाल दिया। ठीक है, तो कृष्ण गोपाल नंदना चैप्टर से है ना। परमहंसस्य रामकृष्णस्य जीवन चरितम धर्माचरणस्य प्रायोगिकम विवरणम विद्यते। परमहंसः रामकृष्णः पाठ से लिया गया है। इसका अर्थ क्या है कि परमहंस रामकृष्ण का, परमहंसस्य रामकृष्णस्य, परमहंस रामकृष्ण का जीवन चरितम, जीवन चरित धर्माचरणस्य, धर्माचरण का, धर्म के आचरण का प्रायोगिकम विवरणम, प्रायोगिक मीन्स होता है व्यावहारिक विवरणम विद्यते, विवरण है। तस्य जीवनम, उनका जीवन, अस्मभ्यम ईश्वर दर्शनाय शक्तिम प्रदाति, हमें ईश्वर के दर्शन के लिए शक्ति प्रदान करता है। तस्य वचनानि न केवलम कस्यचित नीरसानि ज्ञान वचनानि अपितु तस्य जीवन, देखिए तस्य माने उनके, वचनानि माने वचन, ना माने नहीं, केवलम माने केवल, कस्यचित माने किसी, उनके वचन न केवल किसी के नीरस ज्ञान के वचन है। न केवलम न केवल कस्यचित माने किसी के नीरसानि ज्ञान वचनानि, नीरस ज्ञान के वचन हैं, अपितु बल्कि तस्य जीवन ग्रंथस्य, उनके जीवन ग्रंथ के पृष्ठानि एव पृष्ठ ही हैं। तस्य जीवनम अहिंसायाः मूर्तिमानः पाठ विद्यते, उनके जीवन का, उनके जीवन का, उनके जीवन रूपी ग्रंथ के मतलब पृष्ठ है, फिर उनके जीवन अहिंसा का मूर्तिमान पाठ है। तस्य जीवनम अहिंसायाः मूर्तिमानः पाठः विद्यते, उनका जीवन अहिंसा का मूर्तिमान पाठ है। फिर देखिएगा कि चक्षुषा मनसा वाचा कर्मणा च चतुर्विधम प्रसादयति यो लोकम तम लोकम तम लोकोनुप्रसीदति।
चक्षुषा अर्थात नेत्रों से, मनसा अर्थात मन से, नेत्रों से मन से। जो मनुष्य चक्षुषा, कहां से लिया गया? सुभाषित रत्नानि से। सुभाषितानि का चैप्टर तैयार कर लेना, वहां से आएगा, ठीक है। हाँ, सुभाषितानि चक्षुषा, जो मनुष्य नेत्र, मनसा मन, वाचा वचन, कर्मणा कर्म, चा माने और, जो मनुष्य नेत्रों से, मन से, वचन से और कर्म से, चतुर्विधम चार प्रकार से, ठीक है, चारों प्रकारों से प्रसादयति प्रसन्न करता है, लोकम माने संसार को, योह माने जो, यहां पर लगा यो, जो मनुष्य नेत्र से, मन से, वचन से, कर्म से, चार प्रकार से संसार को क्या करता है? प्रसन्न करता है। तम लोकोनु प्रसीदत, उसको संसार भी प्रसन्न करता है, ठीक है, उसको संसार भी प्रसन्न करता है। फिर वृत्तम यत्नेन संरक्षेत वित्तमायाति याति चा, अक्षीणो वित्ततः क्षीणो वृत्ततस्तु हतो हतः। की चरित्र की वृत्ते, वृत्तम माने चरित्र की यत्न पूर्वक संरक्षित रक्षा करनी चाहिए, ठीक है, चरित्र की यत्न पूर्वक रक्षा करनी चाहिए। वित्तम आयाति याति चा, धन तो आता और चला जाता है, अक्षीणो वित्ततः, धन से हीन होने पर क्षीणो, क्षीण नहीं है। जो धन से हीन होता है वो वास्तविक रूप से क्षीण अक्षीण है। व्रतस्तु हतो हता, परंतु जो व्रतस्तु अर्थात जो चरित्र से हीन है वो मृत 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 लोगों के समान है। फिर है देवदान एकांकी से पन्नादाय का चरिचित्रण करना है। सीमा रेखा एकांकी एकांकी का सारांश अपने शब्दों में लिखना है। और निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए दो रचनाओं का नाम, प्रेमचंद, डॉक्टर धर्मवीर, महादेवी। देखो प्लेलिस्ट बनी हुई, आराम से पढ़ लो ताकि एग्जाम आपका अच्छे से जाए। नाइन्थ की प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, ठीक है। तो फिर एक कवि का लिखना होगा, उसमें सब कुछ पड़ा हुआ है, जीवन परिचय भी है, सब कुछ है। अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ श्लोक लिखिए, दो अंकों का ये है। फिर दो प्रश्नों का उत्तर देना है। रामकृष्णा परमहंसा कीदृशा पुरुषा आसीत्, तो विलक्षणः पुरुषः आसीत्। यहां पर कीदृशा हटा के लिख दो विलक्षणः, विलक्षणः पुरुषः आसीत्, ठीक है। सिद्ध मंत्र किम अस्ति, सिद्ध सिद्ध मंत्रा किम माने क्या, सिद्धि मंत्रा माने सिद्धि मंत्रा, अस्ति माने है, तो सिद्धि मंत्र क्या है भाई? सिद्धि मंत्रा तो कर्म एव, सिद्धि मंत्र क्या है? कर्म एव, कर्म एव, कर्म एव सिद्धि मंत्र अस्ति। कः तमः हन्ति, तमः अर्थात अंधकार को कौन नष्ट करता है? कः तमः हन्ति, तो चंद्रः तमः हन्ति, चंद्रः चंद्रः तमः हंति, ठीक है। फिर मुहावरे मुंह में पानी आना, ललचा जाना, तो इसका अर्थ भी लिखना है और वाक्य प्रयोग भी करना है। हमको लड्डू खाते देख मुन्ना के मुंह में पानी आ गया। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना, राम भरोसे चोर को देखकर नौ दो ग्यारह हो गया, राम भरोसे पुलिस को देखकर नौ दो ग्यारह हो गया। या मास्टर जी को कक्षा में आते देखकर राम भरोसे नौ दो ग्यारह हो गया। वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद, तुम पढ़ते हो त्वम पठसी, राम जाता रामः गच्छति, रमेश मेरा मित्र है रमेशा मम मित्रः अस्ति, तुम कहाँ गए थे तुम कुत्र अगच्छत। शुल्क मुक्ति के लिए विद्यालय को, विद्यालय के प्रधानाचार्य को पत्र तो मैं डाल चुका हूं, पढ़ लीजिएगा। अपनी कक्षा कासे में कासे खामे स्थानांतरण के लिए प्रधानाचार्य को पत्र लिखिए। तो पेपर तैयार कर लीजिए बखूबी, बे, बेहद अच्छा पेपर है, बहुत ही सुंदर इसमें प्रश्न है, तो आप जरूर इनको तैयार करें ताकि कल आपके पेपर, कल आपके परीक्षा में पेपर ऐसा अगर आ जाए तो आप छोड़े ना, ठीक है। तो यहां से बहुत सारे प्रश्न आ सकते हैं, इसलिए तैयार सभी कर लो, क्योंकि पढ़ाई कभी बेकार नहीं होती है, ठीक है। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप इसे डाउनलोड भी कर लीजिएगा पहली लिंक से, ठीक है। क्लियर? चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।